दुस्तो एक बहुत ही सुन्दर दृस्टांत आज मैं आपके लिले करा हूँ दृस्टांत आपको अच्छा लेगेगा लेकिन उसके लिए यही शर्त है कि आप दृस्टांत को पूरा देखेगा क्योंकि किसी भी चीज का सार उसके अंते में छिपा होता है दूस्तो विश्वास जानिए सिर्फ जिव्या से भगवान को जपने वालों को भगवान ध्यान रखते हैं लेकिन भगवान उसके दास बन जाते हैं जो हिर्दय से भगवान को प्यार करता है इसलिए हिर्दे से भागवान से जुड़िये जिव्या से चुड़ेंगे तब भागवान आपके है। लिखना जी बोले पता नहीं कुछ बहीग गहतों पर काम करने अर्णारत को बड़ा-श्यर हुआ कि भागवान और मुझे रहें शुय वह सबक्षर करने हैं तब नारची ने उस सुकता वस पूचा कि प्रभू, ये बताईए, बही खातों में क्या लिख रहे हो? तब भगवान ने कहा कि इन बही खातों में मेरे भक्तों के नाम हैं, जो मुझे हर पल भजते हैं, मैं नित्ये उनकी हाजे लगाता हूं, बस लही काम कर रहा हूं। नारची देखा कि उसमें आनूमान जी का कही नाम नहीं हैं। पर आपका कहीं नाम नहीं है, अनुमानजी नहीं का अच्छा कोई बात रही, शायद प्रभु ने मुझे इस लायक नहीं समझा होगा, कि मेरा नाम उस खाते में लिखा जाए, फिर एक दिन नारद मुनी भगवान के पास आए, उस दिन भी भगवान वही खातों का कम करे थे नारद मुनी फिर भगवान के पास गहे, और प्रफु राम को नमशकार करके बोले, कि आज आप क्या लिख रहे हैं प्रफु, तब भगवान ने कहा कि मैं आज उन भगतों का नाम लिख रहा हूं, जिनको मैं नित्यर बसता हूं, नारद जी ने डायरी खोल कर देखी, तो सबसे उपर अनुमांचि का नम था, यह देखकर नारद जी का भी मान तोट गया, पहने का अर्थी यह है कि भगवान को जो जिव्या से बचते हैं, प्रफु उनको अपना भक्त मानते हैं, लेकिन जो हिर्द्जासे बचते हैं, भगवानों स्वएम उनके भकत हो जाते हैं भगवान अपने हिर्दे में विश्य रूप से उने रखते हैं आशा है जो में समझाना चाहता हूं आपके समझ में आ गया होगा अपने बहुत ध्यान लखें, हसते रहें, मुश्कुलाते रहें, खुश रहें धन्य वग